तो दोस्तों सुरियम बात कने वाले IRB Infrastructure Limited Company के बारे में और IRB Infra के अंदर आज अमें यहाँ पर जो है वो अभी फिलाल के लिए अल्मूस्ट 3% के अराउंड की एक छूटी सी यहाँ पर जो है वो हमें गिरावट और उसी के साथ counter के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो अभी फिलाल के लिए कच्छी खासी profit booking भी चलती भी देखने को मिल रही है अब देखो दोस्तों profit booking और गिरावट के पीछे का main reason यहाँ पर क्या है तो कल IRB Infra ने जो quarter two के results पोस्ट किये वो definitely आज market को पसंद नहीं आए क्योंकि company का जो profit है वो हमें yearly as well as quarterly दोनों basis के उपर कम होता हुआ देखने को मिला and obviously कि यहाँ पर यह चीज market accept नहीं करेगी ठीक है अगर कोई भी एक segment के उपर भी profit increase हुआ होता तो भी शायद से चल जादा अब then to यहाँ पर अगर आप levels को देखो तो Airbnb Infra के लिए 50 rupees एक major support है and short term के लिए 55 एक major resistance है पांच रुपे की range में stock trade कर रहा है अगर 55 को break करके उपर निकल गया अच्छी कासी upside possible है और अगर 50 को break करके नीचे निकल गया तो again एक नई round of profit booking भी हमें यहाँ पर start होती भी देखने को मिलेगी